Welcome to my channel Education City. First of all do like, subscribe and share.
आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं front end development CS202 का lecture number 21 HTML forms. इससे पहले कि मैं लेक्चर स्टार्ट करूं, आप सब मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। HTML forms, forms क्या होते हैं? ये यूज़ होते हैं कलेक्ट यूज़र इनपुट, यूज़र की इनपुट को कलेक्ट करने के लिए। अब यूज़र इनपुट कलेक्ट करना क्या होता है? देखें, जब आप किसी इंस्टीट्यूशन में, किसी इदारे में, ऑर्गेनाइजेशन में आपने अप्लाई करना है, आप एजुकेशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं या फिर जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं, आप सबसे पहले तो उनका, आप सबसे पहले तो उनकी वेबसाइट पे जाएंगे, फॉर्म ऑन करेंगे वहाँ पे एडमिशन का या फिर जॉब को, जॉब के लिए अप्लाई करने के लिए फॉर्म ऑन करेंगे, फिर वहाँ पे अप्लाई करेंगे। तो आप अपना सारा डाटा उधर फॉर्म में फिल करेंगे और वो आपका डाटा चला जाएगा ऑर्गेनाइजेशन को। तो इस तरह ऑर्गेनाइजेशन ने फॉर्म की इनपुट्स को यूज़ करते हुए आप जो कि यूज़र हैं आपका डाटा कलेक्ट किया, ठीक है। Form elements, form elements क्या होते हैं? HTML form contain form elements. Form elements होते हैं input elements, check boxes, radio button, submit button and more, more like reset button, email, phone number, इस तरह के कोई भी जो आप टाइप रखते हैं ना, उन सबको एलिमेंट कहते हैं, ठीक है। The input element, input element क्या है? ये मोस्ट इम्पोर्टेंट एलिमेंट है। अगर आपने इनपुट का एलिमेंट ही ना रखा अपने फॉर्म में तो आप कुछ भी टाइप नहीं कर सकते। टेक्स्ट, सबसे पहले इनपुट हम पढ़ रहे हैं टेक्स्ट की। ये देखें, इनपुट में हमने टाइप दी, टाइप इज इक्वल टेक्स्ट। इससे क्या होगा, इस टाइप से ये होगा कि आपने जो भी फिल करना है ना टेक्स्ट बॉक्स में, वो आपका एबीसी में यानी कि टेक्स्ट फॉर्म में टाइप होगा, ओके, इनपुट टेक्स्ट से। नेक्स्ट है हमारी input radio button. Radio button की इनपुट से क्या होता है, आपको सर्कल फॉर्म में ना दो radio बटन शो होते हैं, आपको radio बटन शो होगा, उसके आगे आपको ये वैल्यू लिखी हुई शो होगी, यहाँ पे मेल या फिर फीमेल, ठीक है, radio बटन। तो आपने उनमें से आपकी जेंडर के अकॉर्डिंग आपने मेल मेल को सिलेक्ट करना है या फिर फीमेल को सिलेक्ट करना है। This submit button, submit button से क्या होगा, इसकी हम टाइप रखेंगे सबमिट। फॉर्म के अंदर आपको एक बटन शो होगा जिस जगह पे टाइप सबमिट होगी और आप उसको क्लिक करेंगे तो आपने जो सारा फॉर्म फिल किया होगा वो सेंड हो जाएगा। दी Action Attribute, एक्शन का एट्रीब्यूट, फॉर्म के टैग के अंदर आपने एक्शन का एट्रीब्यूट यूज़ करना है।
ये इसका काम क्या होता है? ये डिफाइन करता है एक्शन को कि फॉर्म कहाँ पे सबमिट होगा, ठीक है। When the form is submitted, कि आपने कौन सा एक्शन परफॉर्म करना है। The common way to submit a form to a server is by using a submit button. और सबमिट बटन कैसे लगाना है वो हमने अभी ऊपर देख लिया है। इनपुट में आपने टाइप क्या देनी है, सबमिट की, और आपने फॉर्म के अंदर ये एक्शन दे देना है कि आपका ये जो वेब पेज है ये वेब सर्वर को ये जो सारा फॉर्म का डाटा है सबमिट हो जाए। और इसको सबमिट करने के ना दो तरीके होते हैं, एक गेट और एक पोस्ट। सबसे पहले हम get method पढ़ते हैं, when to use the get, ठीक है। गेट जो है ना वो बाय डिफ़ॉल्ट मेथड होता है फॉर्म का। अगर आपने कोई भी मेथड नहीं लिखा ना, यहाँ एक्शन के Attribute के आगे मेथड का Attribute देते हैं, उसमें गेट या फिर पोस्ट लिखते हैं, ओके। अगर आपने कोई Attribute नहीं दिया मेथड का तो वो बाय डिफ़ॉल्ट गेट होगा। If the form submission is passive like a search engine query without sensitive information, then आप गेट का मेथड यूज़ करें। अगर आपके फॉर्म के अंदर कोई सेंसिटिव इंफॉर्मेशन नहीं है, आपका कोई पासवर्ड नहीं है, कोई इंपॉर्टेंट डाटा नहीं है, सी एन आई सी नहीं है, फ़ोन नंबर नहीं है, तो आप अपने फॉर्म में ना गेट का डाटा यूज़ कर सकते हैं, ये method. When to use post, should use post if your information is sensitive and for better security purposes. आपको बेटर सिक्योरिटी पर्पसेस चाहिए और इंफॉर्मेशन आपकी काफ़ी सेंसिटिव है जो आप फॉर्म में फिल कर रहे हैं, तो पोस्ट का मेथड यूज़ करें। The Name Attribute, नेम का Attribute क्या होता है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। आपने हर इनपुट में जिस तरह आपने टाइप रखनी है ना इनपुट की, कि इसकी टाइप टेक्स्ट है, इसकी टाइप radio button है, टाइप सबमिट है, इसी तरह आपने नेम का Attribute भी यूज़ करना है हर इनपुट में। नेम के टैग के बिना डाटा आपका सबमिट नहीं होगा, ठीक है। अब देखें जैसे इस इनपुट में टाइप टेक्स्ट लिखा हुआ है और value is equal Mickey, value दे दी, टाइप दे दी। वैल्यू का मतलब है कि आपको उस टेक्स्ट बॉक्स के अंदर ना पहले से ये चीज़ लिखी हुई शो हो वैल्यू, मगर इस टाइप ये जो इनपुट है ना ये आपकी सबमिट नहीं होगी क्योंकि इसमें आपने नेम का Attribute नहीं लिखा। इसमें सिर्फ दो Attribute हैं, टाइप और वैल्यू। नेक्स्ट देखें ये लास्ट नेम, इसमें इन्होंने नेम दे दिया है, ये नेम का Attribute name is equal last name. यहाँ पे जो आप लास्ट नेम अपना फिल करेंगे ना फॉर्म में वो सबमिट हो जाएगा, मगर ये फर्स्ट नेम सबमिट नहीं होगा क्योंकि इसमें आपने नेम टैग यूज़ नहीं किया। Grouping form data with Fieldset. Fieldset use करते हैं एक फॉर्म के डाटा को ग्रुप करने के लिए। ग्रुप किस तरह से, वो आपको एक ग्रुप चीज़ में शो नहीं होगा, बस उसका ना एक ब्लॉक, एक ना बॉक्स बन जाएगा ब्राउज़र के लिए कि ये ग्रुप डाटा है, ये पूरा डाटा एक इकट्ठा है।
और ग्रुप जब आपने फील्ड सेट यूज़ करना है उसके साथ आप Legend भी यूज़ करेंगे। जब एक चीज़ के गिर्द आपने बॉक्स बना दिया है, बॉर्डर बना दिया चारों तरफ, फील्ड सेट बना दिया है, तो फिर आपको डेफिनेटली उसकी कोई हेडिंग भी देनी पड़ेगी ना। तो Legend होगा यहाँ पे यूज़। Legend का मतलब है कैप्शन, यानी कोई टाइटल देना, कोई हेडिंग देना कि ये फील्ड सेट किस लिए है, ठीक है। ये देखें फॉर्म का टैग जैसे शुरू होगा साथ ही आपने फील्ड सेट का टैग बना देना है और फॉर्म का टैग क्लोज़ करने से पहले इसे भी क्लोज़ कर देना है। और Legend, Legend इसी तरह यूज़ होगा ऊपर, ठीक है। यहाँ पे कंप्लीट हो गया है सारा लेक्चर। अब हम एक दफ़ा इसका ना प्रैक्टिकल कर लेते हैं। ये देखें, ये मैंने टाइटल दे दिया है, ये जो है दो मेटा कैरेक्टर सेट और नेम, ये चीज़ें आपको शो नहीं होती, ये गूगल के लिए होती हैं, ब्राउज़र के लिए। फॉर्म में हमने एक्शन दे दिया, मेथड दे दिया, मेथड मैंने गेट दिया है, ठीक है। यहाँ मैंने गेट का मेथड इसलिए यूज़ किया है ताकि आपको पता चले कि गेट का मेथड आपने अपनी पर्सनल सिक्योर्ड इन्फॉर्मेशन के लिए क्यों यूज़ नहीं करना। उसके बाद मैंने एक फील्ड सेट बना लिया है, उसमें Legend और मैंने फर्स्ट नेम और लास्ट नेम दो इनपुट्स दे ली हैं जिनकी टाइप टेक्स्ट है। एक मैंने इनपुट दे ली है जिसकी टाइप सबमिट है, यानी कि सबमिट बटन। इसे हम गूगल पे ओपन करते हैं। ये देखें, ये एक बॉक्स बन गया फील्ड सेट और इसके अंदर आपको Legend शो हो रहा है। और यहाँ पे फर्स्ट नेम, इसके अंदर मैंने ये वैल्यू दी थी मिकी। अगर आप वैल्यू ना देते तो आपको ये लिखा हुआ ना शो होता, ठीक है। दूसरे नेम में मैंने लास्ट नेम में वैल्यू नहीं दी। ये देखें, ये हमारे पेज का जो एक्शन था, उसके बाद first name is equal Mickey, ये स्पेस का, इसका एंड का मतलब होता है कि स्पेस है ये। Last name is equal mouse, यहाँ पे आपका सारा डाटा शो हो रहा है। इसी तरह जहाँ पे पासवर्ड, ईमेल, फ़ोन नंबर, आपका सारा डाटा शो हो जाएगा, ठीक है। आपने हमेशा यहाँ पे पोस्ट का मेथड यूज़ करना है, गेट का मेथड यूज़ नहीं करना फॉर्म के अंदर आप, ताकि आपका डाटा जो है ना वो सारा यहाँ पे इस एड्रेस बार में शो ना हो। आपका कुछ डाटा प्राइवेट भी होता है, यहाँ पे आप नहीं शो करवा सकते। इधर आपने गेट की बजाय पोस्ट यूज़ करना है, ठीक है। लेक्चर नंबर 21 हमारा यहाँ पे ख़त्म होता है। नेक्स्ट लेक्चर के लिए मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।